इसके साथ में जो बहुत सारे स्टेट में बुलडोजर बाबा, बुलडोजर मामा, बुलडोजर राज, इस तरह की जो है टैग्स हैं वो सारे जल्दी ही देश की जनता के सामने से हटते हुए दिखेंगे। पर इसके साथ में मैं यह बोलना चाहता हूं कि अगले हफ्ते तक में आपको पूरे भारत देश के लोगों को मैं आश्वासन देना चाहता हूं कि जल्दी ही इसमें पूरा का पूरा ये जितने बुलडोजर हैं ये सारे के सारे बंद होंगे। साथ में जितने लोगों ने बुलडोजर्स मशीन का यूज किया है उनको भी फ्रीज किया जाए, और साथ में जितने डीएमओ ने और एसपीओ ने ऐसी व्यवस्था की है, डायरेक्शंस दिए हैं, साथ में अलॉन्ग विथ उनका चीफ मिनिस्टर या होम मिनिस्टर सेक्रेटरी जो भी होगा सो एंड सो, सब लोग पार्टी बनने के लिए तैयार है। जल्दी ही आप लोगों के लिए पूरे देश के लिए इस व्यवस्था को कानून और संविधान से देश चलेगा, न कि आपके बुलडोजर बाबा कहने से, न बुलडोजर मामा कहने से, न ही बुलडोजर से देश चलता है। किसी भी व्यक्ति को एलिज किया जाता है और उसको टारगेट किया जाता है, फिर उसके बाद उस व्यक्ति के घर को गिरा दिया जाता है। There seven lakh thirty eight left homeless in the two years, दो सालों में सात लाख अस्सी हज़ार लोगों ने घर छोड़ दिया है। इसके साथ में एक लाख पचास हज़ार घरों को तोड़ा गया है, जिसमें बहुत सारे हैं, यूपी का अकबरपुर है और भी बहुत सारे ऐसे बहुत सारे हो सकते हैं। आप पूरा पूरे देश को तबाही में डाल दिया है। आपके पास कोई कानून व्यवस्था नहीं तो आप बुलडोजर व्यवस्था लाते हो। आपके पास बहुत सारी चीज़ों को लेकर के अलाउ नहीं होता है तो आप उनके घर को गिरा देते हो। यदि किसी एक व्यक्ति ने क्राइम किया तो आप उस पूरे परिवार को प्रभावित कर रहे हो।
बुलडोजर एक्शन को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई थी, जिस पर आज सुनवाई हुई और सुप्रीम कोर्ट की तल्ख टिप्पणी सामने आई है। उन्होंने सवाल किया है कि सिर्फ आरोप के चलते आप घर नहीं गिरा सकते। पूरा मामला क्या है और किस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को देखा है, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट के वकील नरेंद्र मिश्रा जी हैं, इनसे हम बात करेंगे। सर, किस तरह से देखते हैं आज जो सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणियां की हैं?
<clears throat> देखिए, इसमें पैरेलली दो मैटर चल रहे हैं, एक तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के पास और एक जस्टिस गवई के पास। There are two matters which are running before the honourable courts. और इसके साथ में कोर्ट ने यह बोला है, इसमें तीन राज्यों को लेकर के याचिकाएं थी, जिनमें तीन राज्य जो अभी बीजेपी शासित हैं, उसमें किसी भी व्यक्ति को एलिज किया जाता है और उसको टारगेट किया जाता है, फिर उसके बाद उस व्यक्ति के घर को गिरा दिया जाता है। There is the four और five points very larger point to hears. Point number one, कोई भी व्यक्ति यदि किसी भी ऑफेंस को किसी भी व्यक्ति के ऊपर आरोप लगाया गया तो उसके परिवार के सारे लोग कैसे उस ऑफेंस के कस्टडीज में अंडर में आ सकते हैं, इसका पॉइंट नंबर वन है। पॉइंट नंबर टू, उसके डिपेंडेंस जो हैं, कोई भी व्यक्ति के घर का कोई भी बच्चा हो, कोई नहीं कहता, यदि डकैत है तो वो भी नहीं कहता होगा कि मेरे बच्चे को डकैती में जाना चाहिए, हमेशा एक अच्छा बच्चा बनाना चाहता है। How can कि आप पूरे के पूरे उसके घर की बिल्डिंग को गिरा देते हो, पूरे डिपेंडेंस को आप उसको वहाँ से हटा रहे हो, फिर उसमें छोटे छोटे माइनर बच्चे हैं उनको प्रभावित कर रहे हो। इसके साथ में माइनर बच्चों के साथ में उसके फैमिलीज़ के सीनियर सिटीजन्स मेंबर हैं, प्रेग्नेंट्स महिलाएं हैं, वीमेंस हैं, उनके लिए आपने क्या दिया है? ये इसका पूरा ए बी सी डी ऐसे करके। अब इसी का पॉइंट नंबर टू आ रहा हूँ। एस्पेक्ट ये है कि बिना लीगल प्रोसीडिंग कंप्लीट हुए डेमोक्रेसी में, भारत देश की डेमोक्रेसी में या वर्ल्ड की पूरे डेमोक्रेसी में प्रोसिक्यूशंस को और किसी भी इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज को कभी भी ये पावर्स नहीं दिया गया है कि उसको यह पावर हो कि वो किसी भी व्यक्ति को पूरा फाइनल तरीके से जजमेंट अपना दे दे। जजमेंट खासकर घर गिराने का हो, किसी को हैंग करने का यानी फांसी की सज़ा हो, इसके लिए जुडिशरी का पूरा सिस्टम बनाया गया है। ये पॉइंट नंबर टू है। Next one is the point number three. मैं आप लोगों के माध्यम से यह भी बोलना चाहता हूँ कि जो एन एस की रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट के आधार पर अभी करंट में लगभग सेवन लाख थर्टी एट लोग ऐसे हैं जो होमलेस हो गए हैं, यानी बेघर हो गए हैं। ये 2017 से लेकर के अभी तक की रिपोर्ट है। Point number four, point number four में this types of the bulldozer process to should be start from the Israel. ये इसराइल का कॉन्सेप्ट है। And in first time से inaugurate in in India 2017, 2017 में भारत देश में पहली बार एंटर करता है। पहले इसको छोटे मोटे कामों के लिए लिया जाता था, यूज किया जाता था। धीरे धीरे करके इसको पूरे भारत देश में पूरा फैला दिया गया। पर यह पहले सिर्फ यूपी स्टेट में था। इसका पॉइंट नंबर फाइव, पहले सिर्फ यूपी स्टेट में था, पर यूपी स्टेट को छोड़ करके अब उत्तर प्रदेश को छोड़े, मध्य प्रदेश, राजस्थान, इसके साथ में नॉर्थ ईस्ट के स्टेट, इसके साथ में और भी साउथ इंडियन जो भी बीजेपी से बेंच मतलब एलिज्ड हैं, बीजेपी से रेगुलराइज हैं, उन सारे में बुलडोजर जैसे एक प्रोसेस शुरू हो गया है। हाउ कैन, मैंने आज मतलब कोर्ट से भी बोला है इस चीज़ को लेकर के कि जब इतना बड़ा न्यायालय बना, इतना बड़ा सुप्रीम कोर्ट बना हुआ है, इतने सारे हाई कोर्ट्स बने हैं, इतने सारे आप इंफ्रास्ट्रक्चर नीचे लेवल पर, आप ग्राउंड लेवल पर दे रहे हो, तो यह भी बताने की ज़रूरत है कि फिर आपकी आवश्यकता क्या है। फिर स्टेट पूरी जुडिशरी दे देता है, आपकी कोई ज़रूरत नहीं है। हम सारे लोग कोर्ट गान उतार के रख देते हैं, आप भी उतार दीजिए और सारे स्टेट के मठों में चलते हैं हम लोग। This is nothing to happen here. ये किस तरह का न्याय है? पूरे सारे वकील भी खड़े हैं, कोई बोल नहीं सकता है। There are lot of peoples are the suffering as this types of the crime, heinous crime. किसी भी व्यक्ति को, इसका पॉइंट नंबर सिक्स, किसी भी व्यक्ति को करंट में सिचुएशन यह है कि यदि आप अपोजिट पार्टीज़ के हैं या आप अपोजिट किसी व्यक्ति विशेष के हैं, किसी कास्ट के हैं जिनको गवर्नमेंट टारगेट करे, खासकर इसमें मुस्लिमों को बहुत प्रभावित किया गया है और इसमें माइनॉरिटीज़ को भी किया जा रहा है। अब इनमें से आपके ऊपर आपको नेचुरल जस्टिस के जो हमारे कॉन्सेप्ट हैं पूरे, आपको न तो बोलने का मौका दिया जा, न तो आपको प्रोसेस करने का मौका दिया गया, और आपको इमीडिएट ही आपके घर को पहुंचती है पुलिस और डेमोलिश करते हैं। तो मैंने कोर्ट से बोला कि आप लोकल जो जुडिक्शन है, लोकल कोर्ट जो ट्रायल कोर्ट्स है, उसको पावर दीजिए कि वो बिना उसके पावर्स के ये अलाउड नहीं होना चाहिए। कोई भी डीएम लेटर लिखता है, there is a lot of contempt आ रहे हैं, आप चिंता मत करिए, सारे डीएमओ को हम बुला रहे हैं यहाँ।
और भारत देश के आठ से लगभग 25 राज्य ऐसे हैं जहां पर विभिन्न तरीके से ऐसी बहुत बड़े लेवल पर घटनाएं घटी हैं। उन सारे मैं आपके वीडियोस के माध्यम से, पूरे चैनलों के माध्यम से बोल रहा हूँ, पूरे भारत देश के जितने भी डीएमओ ने अभी तक किया होगा, खासकर मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश की मैं बात कर रहा हूँ। खरगोन का आप घटना देखिए, I belong from the Rewa, Rewa के बाजू में शहडोल में बहुत बड़ी घटना घटी तो वहाँ सीएम शिवराज सिंह ने किया था। इसके साथ में आप अभी देखा होगा आपने कहाँ पर अभी एक उसका किया है दस पंद्रह छतरपुर का आप घटना देखिए, इसके साथ में भोपाल देखिए, सारी के सारी छोड़िए, दिल्ली का देखिए, आपने देखा होगा आज़ादपुर के बगल में पिछले साल में कितने बड़े लेवल पर हुआ है। इस तरीके के बहुत सारे ऑफेंस हैं, असम है, हरियाणा है, ऐसे बहुत सारे हैं और ये बुलडोजर एक कॉमन बात चल दी गई है। तो ये सारे हर्जाना भी देंगे, डिफेमेशन भी देंगे और क्रिमिनल ऑफेंस के लिए भी अब तैयारी सारे कलेक्टर और मुख्यमंत्री जिन लोगों ने भी ऑर्डर पास किया, I am not saying anybody's, I am not targeting any any particular persons, only I am targeting ये the systems who is the pass such orders. किस सेक्शन में आपको दिया गया ऑर्डर ऐसे देने के लिए। पॉइंट नंबर सेवन, इसी के साथ में करंट में India bulldozers rush over the one fifty, one lakh fifty thousand homeless raised, seven lakh thirty eight left homeless in the two years. दो सालों में सात लाख अस्सी हज़ार लोगों ने घर छोड़ दिया है। इसके साथ में एक लाख पचास हज़ार घरों को तोड़ा गया है, जिसमें बहुत सारे हैं, यूपी का अकबरपुर है और भी बहुत सारे ऐसे बहुत सारे हो सकते हैं। They demo, uh, demolishing the someone's home and homes and the remaining the, their the family homeless is the both humans and unjust. The such actions have the no place in the society governed by the rule of the laws. इस समय पर वर्तमान में कहीं पर भी नियम कानून कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, इसलिए भी ये ज़रूरी है, इसलिए भी सुप्रीम कोर्ट में हम सारे लोग आए हैं। इसी के साथ में बहुत सारे लोगों का अपना अपना एलिगेशंस है और कई सारे हमारे पास पिटिशनर्स हैं, कई सारे एमपीज़ ने हमें फ़ोन किया कि सर इसमें कुछ करिए मिश्रा जी, कुछ करिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमें इस दिल की इच्छा थी कि हम इसके लिए कुछ करें देश के लिए अपने।
हम्म।
लॉट ऑफ सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में, जिसमें जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने यह भी आ, बोला है कि आप इस चीज़ को लेकर के कंसर्न कंफर्म करिए कि कैसी इतनी इतनी घटनाएं कितनी कितनी और कहाँ कहाँ घटी हुई हैं।
अच्छा।
तो इसको लेकर के अभी इनका कुछ भी नहीं आया है। हमारा matter honourable chief justice of India सुनेंगे, आज बेंच नहीं थी इसलिए हमने आज मेंशन नहीं किया था।
हम्म।
आप सबको माध्यम से मैं बोलना चाह रहा हूँ, हम तात्कालिक रेमेडी अभी चाह रहे हैं और इस रेमेडीज़ के आधार पर हम इस सारी चीज़ों को करना चाह रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
इसके साथ में जो बहुत सारे स्टेट में बुलडोजर बाबा, बुलडोजर मामा, बुलडोजर राज, इस तरह की जो आ, है टैग्स हैं वो सारे जल्दी ही देश की जनता के सामने से हटते हुए दिखेंगे।
हम्म।
पर इसके साथ में मैं यह बोलना चाहता हूं कि अगले हफ्ते तक में आपको पूरे भारत देश के लोगों को मैं आश्वासन देना चाहता हूं कि जल्दी ही इसमें पूरा का पूरा ये जितने बुलडोज़र हैं ये सारे के सारे बंद होंगे।
हम्म।
साथ में जितने लोगों ने बुलडोजर्स मशीन का यूज किया है उनको भी फ्रीज किया जाए और साथ में जितने डीएमओ ने और एसपीओ ने ऐसी व्यवस्था की है डायरेक्शंस दिए हैं, साथ में अलॉन्ग विथ उनका चीफ मिनिस्टर या होम मिनिस्टर सेक्रेटरी जो भी होगा सो एंड सो, सब लोग पार्टी बनने के लिए तैयार है। जल्दी ही आप लोगों के लिए, पूरे देश के लिए इस व्यवस्था को कानून और संविधान से देश चलेगा, न कि आपके बुलडोजर बाबा कहने से, न बुलडोजर मामा कहने से, न ही बुलडोजर से देश चलता है। व्यक्ति के ऊपर किसी के आरोप लगा करके उसके घर को, परिवार को पूरा पीड़ित करना, दुनिया में कहीं इस तरह की न्याय व्यवस्था नहीं है। Thank you.
यानी आपकी पूरी तैयारी है उन लोगों के के खिलाफ जो जिन्होंने ये ऑर्डर पास किया है।
मेरी तैयारी करेक्ट, मेरी तैयारी दोनों पक्ष पर है, जिसने किया है और जिसने पीड़ित हुआ है।
हम्म।
ये अति कर दिया इन लोगों ने। नहीं होता है कि सीमा होती है, हर चीज़ की लिमिट होती है।
हम्म।
आप पूरा पूरे देश को तबाही में डाल दिया है। आपके पास कोई कानून व्यवस्था नहीं तो आप बुलडोजर व्यवस्था लाते हो।
हम्म।
आपके पास बहुत सारी चीज़ों को लेकर के अलाउ नहीं होता है तो आप उनके घर को गिरा देते हो।
हम्म।
यदि किसी एक व्यक्ति ने क्राइम किया है तो आप उस पूरे परिवार को प्रभावित कर रहे हो। ऐसा कैसे?
कौन कौन से राज्य मेंशन है इसमें?
असम, हरियाणा, इसके साथ में मध्य प्रदेश टॉप पर है, यूपी बुलडोजर बाबा के नाम से फेमस, इसके साथ में हरियाणा, दिल्ली और बहुत सारे राज्य हैं।
हम्म।
आप चिंता मत करो, मैं पूरी लिस्ट आप लोगों को दे दूंगा, आप लोग सर्कुलेट करना और ये इसको बंद करके छोड़ेंगे, यह भी आप लोगों के माध्यम से बोल रहा हूँ।
हाँ। हम्म। अच्छा, आज की जो सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी है और कहा है कि सिर्फ आरोप के चलते घर नहीं गिराए जा सकते और पूरा जो है अगले हफ्ते की सुनवाई को की तारीख भी तय कर दी है।
करेक्ट करेक्ट मैं आप लोगों के माध्यम से यह बोलना चाहता हूँ कि किसी भी व्यक्ति के ऊपर आरोप तो कोई भी लगा सकता है, फिर नेचुरल जस्टिस की व्यवस्था जो रही वो कहाँ आपको दिख रही है?
हम्म।
कोई भी व्यक्ति एलिज्ड होता है और उसके बाद ट्रायल कोर्ट उसको बाइज्जत बरी कर दिया। चलिए ट्रायल कोर्ट ने कन्विक्ट कर दिया, उसके बाद सेशन कोर्ट उसको कर दिया।
हम्म।
मान लीजिए सेशन कोर्ट नहीं किया तो हाई कोर्ट अपीलेंट कोर्ट है, वह कर दिया। हाई कोर्ट ने नहीं किया, सुप्रीम कोर्ट ने बाइज्जत बरी कर दिया। फिर उस व्यवस्था के लिए आपके पास क्या निर्णय है?
हम्म।
आप किस तरीके का न्याय की बात कर रहे हैं? आप भारत देश में जहाँ पर एजुकेशन को ज़्यादा बढ़ावा देना चाहिए वहाँ बुलडोजर ज़्यादा बढ़ाया जा रहा है, जहाँ पर अच्छी शिक्षा होनी चाहिए वहाँ पर जेल बढ़ाया जा रहा है। ये किस तरीके का न्याय है?
आपकी जो याचिका है उसमें कब सुनवाई होनी चाहिए?
हमारी याचिका जल्दी चीफ जस्टिस आज नहीं थे, आज हमने मेंशन करने के लिए हम आए थे।
हम्म। हम्म।
सुबह से ही पूरा हमने आप लोगों के माध्यम से मीडिया को, Twitter में सारे चैनलों को भी बता दिया था, पर आज ऑनरेबल चीफ कोर्ट जो है वो आज नहीं बैठी है, इसलिए कैंसल्ड है। अब वो आज के मैटर किस दिन लग रहे हैं वो सारी लिस्टें आपको जल्दी ही मिल जाएंगी और जल्दी से बड़ा से बड़ा निर्णय आएगा। आप लोग इसके लिए तैयार रहिए। Thank you.
चलिए, तो आप समझ सकते हैं Advocate नरेंद्र मिश्रा जो बता रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट में ये फाइल मेंशन करने वाले हैं कि जिन लोगों के द्वारा ऐसे ऑर्डर पास किए गए हैं उनको खींचने की, उनसे सवाल पूछने की ज़रूरत है सुप्रीम कोर्ट में। और जैसा कि पूरी सारी चीज़ें बताई कि धीरे-धीरे सारी चीज़ें सामने आती रहेंगी। इस इंटरव्यू को लेकर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट बॉक्स में आकर अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। शुक्रिया।